Sarkari भारत में। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं सीडीपी की क्लासेस हमारी चल रही थी, जिसका आज पार्ट नंबर फिफ्थ है। तो पांचवें पार्ट के अंदर हम पढ़ने वाले हैं, पार्ट नंबर अपना कौन सा है, फाइव, और जिसके अंदर हम सीडीपी करने वाले हैं। ये स्पेशली जो क्लास होती हैं आपका सीटेट के लिए होती हैं, सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, यानी कि सीटेट की जो कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं, थ्योरी जिनको पढ़नी है और <coughs> एक बार कंप्लीट उसको सीडीपी को समझना है, आखिरकार सीडीपी क्या है। तो आज का अपना टॉपिक है शैशवावस्था में विकास, इसको पढ़ने वाले हैं। कंप्लीट मैं आपको बता चुका हूं। अभी तक मैंने आपको चार पार्ट करा दिए हैं दोस्तों। कितने? चार पार्ट करा दिए हैं। आपने अभी तक नहीं जाकर देखे तो प्लेलिस्ट बनी हुई है, चैनल पर जाइए और देख लीजिएगा। क्लियर है? और सीटेट की तैयारी करने वाला प्रत्येक स्टूडेंट, यूपी टेट की तैयारी करने वाला प्रत्येक स्टूडेंट, रीट की तैयारी करने वाला प्रत्येक स्टूडेंट, केवीएस की तैयारी करने वाला, डी ट्रिपल एस बी की तैयारी करने वाला प्रत्येक स्टूडेंट, ये जो तैयारी अगर आप लोग इनमें से किसी कर रहे हो या बिहार एग्जाम की भी कर रहे हो, कहने का मतलब किसी भी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि टीचर की तैयारी कर रहे हो आप और सुपर टेट वगैरह की तैयारी कर रहे हो, तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बाकी आप लोग पहले क्लास को लीजिएगा, देखिएगा माहौल कैसा है इस चैनल का, तब आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, उससे पहले मत कीजिएगा। क्लियर? तो बस चैनल के साथ जुड़ जाइएगा, क्लासेस को लेते रहिए। और आपका सीटेट का जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस है वो भी आपके कराए जा रहे हैं, और प्रीवियस ईयर के जो पेपर हैं उनके भी प्लेलिस्ट बना दी है, आप वहाँ से देख सकते हैं। अगर आपने दस पेपर भी लगा लिए प्रीवियस ईयर के, ये मान लीजिए आप एक सौ बीस प्लस आराम से कर जाओगे। तो क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का अपना टॉपिक जो है वो टॉपिक है अपना साथियों शैशवावस्था में विकास। क्या है शैशवावस्था? अब देखिए जीन पियाजे साहब की बात करें तो जीन पियाजे जीन पियाजे साहब की बात करें तो ये संज्ञानवाद की बात करते हैं, और संज्ञानवाद की बात करते हैं तीन थे, एक थे वाइगोत्स्की साहब, कोहलर साहब और जीन पियाजे। जीन पियाजे साहब ने संज्ञानात्मक विकास की बात की है और इसमें उन्होंने चार अवस्थाएं बताई हैं। उन्होंने बताया है शैशवावस्था के बारे में, शैशवावस्था के बारे में। अच्छा जी, शैशवावस्था के बाद आती है आपकी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, उसके बाद आता है आपका वैसे अगर हम बात करें शैशवावस्था, बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था और आपका किशोरावस्था, उसके बाद आती है प्रौढ़ावस्था। ये अवस्थाएं होती है। पियाजे साहब की बात करें तो पियाजे साहब ने शेष सबसे पहले शैशवावस्था की बात की है। शैशवावस्था ये होती है जीरो से दो वर्ष की अवस्था। इसके बाद बात करें शैशवावस्था में विकास जन्म से पाँच छः वर्ष तक होता है। और इसके बाद बात करें साथियों पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, तो दो से सात वर्ष की अवस्था पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। इसके बाद होती है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, सात से ग्यारह वर्ष की उम्र होती है। और इसके बाद अमूर्त संक्रियात्मक या औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, ग्यारह से लेकर सोलह तक की होती है। सोलह या सत्रह से ऊपर हम जाते हैं तो प्रौढ़ावस्था में प्रवेश कर जाते हैं। बात करें शैशवावस्था, इसको गामक अवस्था, इंद्रिय गामक अवस्था के नाम से भी जाना जाता है। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स हैं जो कि आज हम देखने वाले हैं। तो शैशवावस्था में विकास किस प्रकार होता है उसको समझ लेते हैं। देखिए जन्म से पाँच छः वर्ष तक यहाँ पर शैशवावस्था में विकास देखने को मिलता है। इसके कितने उपनाम हैं, उपनामों को पहले क्लियरली समझने का प्रयास करते हैं। अगर हम इसको कर गए देखिए इस टॉपिक से आपके दो से तीन नंबर कंप्लीट हो जाएंगे। सिर्फ पाँच पेज का है और पांच पेज में ही आपके दो तीन नंबर आराम से पक्के हो जाएंगे। शैशवावस्था की बात करें साथियों तो इसमें क्या इसके उपनाम है, तो इसे सीखने का आदर्श काल कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथियों? सीखने का आदर्श काल कहा जाता है। किसको कहा जाता है? शैशवावस्था को कहा है सीखने का आदर्श काल कहा जाता है। क्लियर है। इसके बाद बात करें तीव्र विकास काल भी इसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तीव्र विकास काल भी इसको कहा जाता है। तो यहाँ पर सीखने का आदर्श काल, वन मिनट प्लीज, सीखने का आदर्श काल, तीव्र विकास काल, जीवन का आधारशिला, खिलौनों की अवस्था, नैतिक शून्यता काल, उदासीनता काल, सजीव चिंतन की अवस्था, अनुकरण की अवस्था, ये सारे के सारे नाम किसके आते हैं? तो ये सारे के सारे नाम शैशवावस्था में, शैशवावस्था के नाम है। तो उपनाम के नाम से पूछ लिया जाता है आपसे, क्वेश्चन आएगा सीखने का आदर्श काल किस काल को कहा जाता है, तो आप आंसर लगाएंगे शैशवावस्था को। तीव्र विकास की अवस्था ये क्यों कहा है? देखिए जो शारीरिक विकास होता है, जो शारीरिक विकास होता है जीरो से दो वर्ष की उम्र जो होती है, जीरो से दो वर्ष की उम्र यानी कि दो वर्ष तक की जो उम्र होती है उसे तीव्र विकास की अवस्था कहा जाता है, क्योंकि पूरी लाइफ के अंदर सबसे ज़्यादा विकास इसी अवस्था में होता है। इसके बाद करें जीवन का आधारशिला, जीवन की आधारशिला यहीं से परिपक्व होती है। खिलौनों की अवस्था इसी को कहा जाता है। नैतिक शून्यता का काल, उदासीनता का काल, सजीव चिंतन की अवस्था और अनुकरण की अवस्था। देखिए अनुकरण की अवस्था भी यहीं पर पाई जाती है। दो वर्ष तक का अगर बच्चा है तो उसके अन, उसके अंदर अनुकरण की अवस्था पाई जाती है। आप बोलोगे कुछ भी, किसी भी नाम को लोगे तो वो उसको क्या करेगा, रिपीट करने लग जाएगा। क्या करना जाएगा? रिपीट करने का लग जाएगा। उसी को बोलते हैं अनुकरण की अवस्था। क्या कहते हैं? अनुकरण अवस्था। तो ये शेष अवस्था के नामों में से एक आता है। अब यहाँ पर एक नाम और आता है, भावी जीवन की आधारशिला। भावी जीवन की आधारशिला ये कहा था स्टेंग साहब ने। स्टेंग साहब ने जो शैशवावस्था है इसको नाम दिया था भावी जीवन की आधारशिला। किसके नाम से दिया था? भावी जीवन की आधारशिला। इस शैशवावस्था का एक नाम और होता है रटने वाली अवस्था। क्या होता है? रटने वाली अवस्था। यहाँ पर चीज़ों को रटने वाली, रटने की चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। आत्म प्रेम की अवस्था, आत्म प्रेम की अवस्था जो होती है वो भी यहाँ पर देखने को मिलती है। संस्कारों का निर्माण काल भी इसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? संस्कारों का निर्माण काल भी इसको कहा जाता है। क्लियर है? और यहाँ पर अगर हम देखेंगे सीखने का आदर्श काल, सीखने का आदर्श काल तो ये किसने कहा था? वैलेंटाइन सरूल साहब ने कहा था। ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। वैलेंटाइन सरूल साहब ने कहा था सीखने का इसको आदर्श काल, किसको? जी आ, सीखने के आदर्श काल को, शैशव अवस्था को। क्लियर है? और खतरनाक व अपीली काल भी कहा जाता है इसको, खतरनाक व अपीली काल, तो ये इस नाम से भी जाना जाता है, खतरनाक व अपीली नाम। तो ये कहा था हरलॉक साहब ने। किसने कहा था? हरलॉक साहब ने कहा था, खतरनाक व अपीली काल भी इसको कहा था। क्लियर है? तो ये सारे के सारे क्वेश्चन भी यहाँ पर आपके बनते हैं। देखिए यहाँ पर दो पॉइंट बनते हैं। बीसवीं सदी में बालकों को लेकर बहुत सारे अनुसंधान होने के कारण क्रो एंड क्रो ने बीसवीं सदी को बालकों की सदी कहा है। तो बीसवीं सदी को बालकों की सदी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बीसवीं सदी को क्या कहा जाता है? बालकों की सदी कहा जाता है। तो ये किसने कहा है? क्रो एंड क्रो ने कहा है। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। वही चीज़ रिपीटेड यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। बैलेंटाइन साहब ने शेष अवस्था सीखने का आदर्श काल कहा है। वॉटसन साहब, जेपी वॉटसन साहब जो कि बिहेवियरिस्टिक थे, यानी कि व्यवहारवादी थे, और इन्होंने शेष अवस्था को तीव्र विकास की अवस्था कहा है। यानी कि पूरी लाइफ के अंदर बात की जाए तो सबसे ज़्यादा तीव्र विकास, शारीरिक विकास यहीं पर देखने को मिलता है शेष अवस्था, यानी कि जीरो से दो वर्ष की अवस्था के अंदर। तो बिहेवियरिस्टिक जी जेपी वॉटसन साहब इसके बारे में ऐसा कहते हैं। इसके बाद बात करें साथियों सिगमंड फ्राइड की। सिगमंड फ्राइड साहब शैशवावस्था को भावी जीवन की आधारशिला कहा है। तो ये क्वेश्चन तो मैंने आपको कंप्लीट करा ही दिया। इसके बाद बात करें साथियों यहाँ पर शैशवावस्था विकास की सामान्य विशेषताओं को समझ लेते हैं। शैशवावस्था विकास की सामान्य विशेषताएं कौन कौन सी हैं? शारीरिक विशेषता क्या होती है? जन्म के समय शिशु का वजन लगभग सात पाउंड होता है, जो बालिका शिशु के बालक की अपेक्षा कुछ कम होता है। तो बालिका शिशु का आ, थोड़ा वजन कम होता है, जबकि बालक शिशु की बात करें तो यहाँ पर सात पाउंड यानी कुछ ज़्यादा होता है। ये इसकी विशेषताएं हो जाएंगी। जन्म के समय बालक की शिशु की लंबाई लगभग 20 इंच होती है तथा बालिका की कुछ हिस्से कम होती है। तो इसकी कितनी होती है? 20 इंच होती है। क्लियर है? अब इसके बाद बात करें, यहाँ पर एक पॉइंट है जो कि याद करने वाला है, स्मरण रखना है आपको। जीवन के बाद शिशु का वजन जो होता है पहले सप्ताह में घटता है, उसके बाद क्या है, बढ़ता है और बढ़ने लगता है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, ये आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है। नंबर थर्ड पॉइंट है साथियों, यहाँ पर जन्म के समय शिशु के शरीर में 270 हड्डियां होती हैं। कुल मिलाकर हड्डियों की संख्या की बात करें तो कितनी होती हैं? 217 यानी कि 270 हड्डियां पाई जाती हैं, जो पहले बढ़ती हैं और बाल्यावस्था में साढ़े तीन सौ हो जाती हैं और फिर धीरे धीरे ये क्या है, घटकर वयस्क होने पर 206 रह जाती हैं। कितनी रह जाती हैं? 206। शुरुआत में होती हैं 270, फिर ये इंक्रीज होती हैं साढ़े तीन सौ तक पहुंचती हैं, फिर घटकर ये कितनी 206 तक रह जाती हैं। क्लियर है? तो ये भी पॉइंट आपसे पूछा जा सकता है डायरेक्टली। ये तो बायो का भी क्वेश्चन बनता है। जन्म के समय शिशु के वजन का लगभग 23 परसेंट भाग मांसपेशियों से बना होता है तथा शैशवावस्था में उत्तर उत्तरकाल तक सत्ताईस अट्ठाईस परसेंट हो जाता है। तो ये भी आपका बढ़ जाता है यहाँ पर मांसपेशियों का वजन। नेक्स्ट पॉइंट है साथियों, जन्म के समय शिशु के हृदय की धड़कन 140 बार प्रति मिनट, कुछ समय बाद 120 बार तथा वयस्क होने पर बहत्तर बार मिनट रह जाती है। मतलब जन्म के समय 140 बार जल्दी जल्दी धड़कती हैं, कुछ समय बाद यहाँ पर 120 तक रह जाती हैं और वयस्क होने तक यहाँ पर बहत्तर तक ही मिनट तक रह जाती हैं। नेक्स्ट अगर बात करें साथियों, जन्म के बाद पाँच छः महीने माह की आयु के शिशु के दांत निकलने लगते हैं। सबसे पहले निचले जबड़े के दो दांत ठीक सामने की ओर निकल कर दिखने लगते हैं, जो चार पाँच वर्ष की आयु तक कुल बीस हो जाते हैं, जिन्हें दूध के दांत या अस्थायी दांत भी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट बात करें साथियों तो बालक की अपेक्षा बालिका में दांत जल्दी आते हैं, मतलब बालक की अपेक्षा बालिका में दांत जल्दी आते हैं। गर्भकाल में पाँच माह में दांत बनने लगते हैं। दांतों को शीघ्र निकल, गर्भकाल में पाँचवें महीने में दांत बनने लगते हैं, मतलब स्टार्टिंग पहले से ही हो जाती है। दांतों को शीघ्र निकलने में कैल्शियम की उपयोगिता उपयोगी होता है, तो कैल्शियम, जो कैल्शियम की गोलियां भी आती हैं वो उपयोगी इसके अंदर होती हैं दांतों को शीघ्र निकलने में। नेक्स्ट अगर बात करें साथियों तो बौद्धिक विकास की बात है, बौद्धिक विशेषताएं। जन्म के समय शिशु के शरीर का लगभग 22 से 25 परसेंट भाग सिर का होता है, परंतु प्रौढ़ होने तक से केवल 10 परसेंट रह जाता है। जन्म के समय शिशु की मस्तिष्क की का भार लगभग साढ़े तीन सौ ग्राम होता है। जॉन लॉक क्या कहते हैं, इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। जॉन लॉक साहब कहते हैं जन्म के समय शिशु का मस्तिष्क कोरे कागज यानी कि कोरी प्लेट के अंदर कोरी स्लेट के समान होता है, जिस पर वह अपने अनुभव लिखता जाता है। बहुत ही अच्छा पॉइंट लिखा है इन्होंने जॉन लॉक साहब ने, और ये काफ़ी बार पूछा भी गया है कि जन्म के समय शिशु का मस्तिष्क कोरे कागज के समान होता है जिस पर वह अपने अनुभवों को लिखता है। जॉन गुड एनफ की बात करें साथियों तो इन्होंने इसके बारे में कहा है कि तीन वर्ष की आयु तक बालक की वृद्धि का आधा विकास हो जाता है। कितनी वर्ष तक की आयु तक? तीन वर्ष तक की आयु तक व्यक्ति जो बालक है उसकी वृद्धि का आधा विकास हो जाता है। सिगमंड फ्रायड कहते हैं लगभग पाँच वर्ष की आयु तक बालक को बाल लगभग पाँच वर्ष की आयु तक बालक को जो बनना होता है वह बन जाता है। कितने वर्ष तक की आयु तक? लगभग पाँच वर्ष की आयु तक। तो दोस्तों ये थे सारे के सारे पॉइंट। सीडीपी का पांचवा पार्ट मैंने आपको कराया, और थ्योरी अगर आप कंप्लीट कर लोगे तो फिर आपको समझने में दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि जब आप क्वेश्चंस लगाते हो वहाँ पर डायरेक्टली आपसे पूछा जाता है कि ये स्टेटमेंट किसका है। यहाँ स्टेटमेंट बोल देगा तीन वर्ष तक की आयु तक बालक की आयु वृद्धि आधा विकास हो जाता है, तो ये किसने कहा है? जॉन लॉक ने, गॉर्डन जॉन गुडएनफ ने, जीन पियाजे ने या सिगमंड फ्रायड ने। इस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तो आपको ये यहीं याद हो जाएंगे तो आप अच्छे तरीके से कर पाएंगे। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा। सीडीपी पढ़ने के लिए, चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागॉजी की थ्योरी क्लास पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.